हेलो एबरीवन वेलकम टू सेके टॉर्याल आज के इस एपिसोड में मैं बात करने वाला हूँ एन एफ एल यानि कि नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेट में जो वेकेंसी रिलीज हुई है नोन एग्जेक्यूटी पोस्ट के लिए जिसमें जुनियर इंजिनियर असिस्ट CET पोस्ट के लिए यानि कि डिपलोमा इंजिनियर ट्रेनी के पोस्ट के लिए जिसके लिए ईलीजुबल है डिपलोमा इन कैमिकल इंजिनियर और B.Sc वाले के निडेट यानि कि कहा सकते हैं educational qualifications wise दोनों ही vacancies में आप form को fill up कर सकते हैं अगर आपने BSc या फिर Diploma in Chemical Engineering किया है तो तो ये एक अच्छा खासा opportunity है जिन्होंने भी BSc या फिर Diploma in Chemical Engineering किया है लेकिन form fill up करने के बाद basically मन में प्रस्ण आती है कि इस examinations का preparation कैसे करें तो आज के इस episode में basically मैं top 10 tips and tricks आप सभी के साथ share करने वाला हूं इस examinations के preparation से related यानि कि आज के इस class को आप कह सकते हैं कि यह orientation class है और इस episode को पुरा last तक देहें के बाद आपको basically कैसे करें इस examinations की तैयारी इस प्रस्ण का answer मिल जाएगा तो चलिए आज के इस episode की सुरुआत करते हैं लेकिन दोस्तों इस episode को सुरू करने से पहले अगर आप लोग हमारे sq tutorial यूट्यूब चैनल पे पहली बार विजट किये हैं तो इस चैनल को subscribe कर लिजिए for more videos की notifications को पाने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों अगर basically आप लोग जुड़ना चाहते हैं हमारे साथ और अच्छे से preparation करना चाहते हैं paid batch की तलास में हैं तो आप लोग जुड़ सकते हैं हमारे साथ sq tutorial app पर simple में google play store से sq tutorial app को download करना है आपको basically batch में enrollment लेने के लिए app में login करके batch में enrollment ले सकते हैं chemical engineering वाले और bsc वाले candidate के लिए दोनों के लिए एक ही batch बनाई गई है क्यों बनाई गई है एक ही batch इसके बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे आगे videos में और अधिक जानकारी के लिए किसी भी तरह का help चाहिए admissions आपको जानकारी चाहिए तो आप लोग हमारे इस admission help line number पे call करके जानकारी ले सकते हैं हमारी team basically आपको अच्छे से guide कर देगी admission process के बारे में और enrollment लेने के बारे में तो चलिए आज के इस episode की अब शुरुआत करते हैं दोस्तो पहला point की अगर मैं बात करूँ तो आपको जो है इस examination के pattern को समझना होगा तो यहाँ पर बात करते हैं अलग-अलग करके आप दोनों को parallel लिके चलेंगे HURL और NFL को दोस्तो जैसा कि आप लोग जानते है NFL और HURL दोनों ही examination के exam pattern same है syllabus भी almost same है तो यहाँ पर preparation आप लोग एक साथ कर सकते हैं जैस कि NFL examinations की pattern की अगर मैं बात करूँ तो आप सभी को पता है basically NFL examinations में जो है 150 questions examinations में आएंगे बिल्कुल सही बात है जिसमें से 100 questions जो रहेंगे वो technical के questions रहेंगे और 50 questions जो रहेंगे वो non technical के questions रहेंगे और इस examinations में negative marking नहीं है और यह जो मैंने बताया है यह सिर्फ और सिर्फ NFL examinations के लिए ही applicable नहीं है बलकि HURL examinations का भी pattern यही है और दोनों ही examinations में negative marking नहीं है तो यह एक अच्छा opportunity है आप सभी के साथ तो examinations pattern को अच्छी से समझिये जिसमें कि आप सभी को पता है अगर आपने diploma in chemical engineering किया है या फिर diploma in petrochemical engineering किया है या फिर आपने BSc किया है physics chemistry math से तो qualifications है उसके background के basis पे अब बहुत सारे बच्चों को confusion रहता है कि सर मैंने BSc mathematics से किया है तो क्या 100 question जो रहेंगे वो mathematics का रहेंगे क्या या फिर सर मैंने BSc जो किया है chemistry से किया है honors subject मेरा chemistry रहा था तो क्या 100 question chemistry से ही सिर्फ आएंगे क्या या फिर मुझे physics chemistry math तीनों पढ़ने होंग ताकि सभी बच्चों को अच्छे समझ में आ सके तो देखिए दोस्तों basically यह जीजए notifications में ना ही NFL और ना ही HURL की notifications में clarity दी गई है लेकिन as per my experience और अलग-अलग एक इस तरह की जब notifications आते हैं तो आम तोर पे question जो frame किये जाते हैं वो BSC वालों के लिए अलग और chemical engineering वालों के लिए अलग लेकिन कभी-कभी ऐसा भी हुआ है कि यह लोग universal paper ready कर देते हैं यानि कि generalized paper है ऐसा question ready करते हैं जो कि BSC वाली वह answer दे सके और और diploma in chemical engineering वाले candidate भी answer दे सके तो इसी लिए आपको दोनों तरह से तयार रहनी चाहिए तो इस सब चीजों के बारे में मैं batch के अंदर में detail में बातें करूंगा ही लेकिन इन general आपको जो है syllabus पढ़नी चाहिए chemistry वाला syllabus को जादा focus करनी चाहिए हमने एक वीडियो को बनाया था BSC वाला जिसमें हमने बताया था chemistry के syllabus को खास तोर पे देखिए दोस्तों ये लोग जो basically का सकते हैं workers को college या staff का जो hiring कर रहे हैं ये सब organization इसमें किसको ढूंड रहे हैं वो junior engineer assistant production को जिसमें कि और दोनों ही जो organizations है वो fertilizers productions के लिए ही जानी जाती है यानि कि chemical चीजों को ज़्य ज्यादा knowledge रखेगा अब mathematics पढ़ने वाला आदमी थोड़े न chemical चीजों के बारे में ज्यादा जानेगा या physics पढ़ने वाला तो वहां पर chemistry का ज्यादा advantage मिल जाता है यानि कि आपको examinations में chemistry से questions ज्यादा मिलेंगे यानि कि अगर आपका BSC में chemistry honors रहा है तो आपको advantage ज्याद पर internet पर junior engineer assistant grade 2 previous year question paper अब देखिए दोस्तों जो internet पर question paper available है जो आप देख करके आते हैं और हमारी वीडियो की comment sections में लिखते हैं कि सर physics का question बहुत ज्यादा देखने को मिलता है वो question हमने भी देखा है और वो जो question है basically electrical engineering का है यानि कि diploma in electrical engineering का इसी लिए वो physics के question आपको लग रहा है 11-12th level का तो यहां पर basically हमने जो internet पर खोजने की कोसिस की है junior engineer assistant grade 2 production के post के लिए या फिर chemical engineering post के लिए या BSC level का जो vacancy जाती है इसके previous year question paper हमें internet पर कहीं पर भी authentic और original questions देखने को नहीं मिले तो इसी ज्यादा आप सभी को भटकना नहीं है previous year question paper जो सो देख करके औ और उसी को basically सही मान लेना है लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ आप सभी को ज़्यादा तर questions को chemistry से आते ही हैं लेकिन कुछ questions आपको physics के भी दिखाई पड़ेंगे कुछ questions आपको basically mathematics के भी दिखाई पड़ेंगे 11-12th के BSC वाले के निजेट को मैं especially ये बातें बोल रहा हू लेकिन आपको इस चीज के लिए भी तयार रहनी है कि हो सकता है वो chemical engineering के कुछ topic के भी question बना दें तो आपको सब कुछ पढ़ना है इसलिए batch के अंदर मैं सब कुछ पढ़ाने वाला हूँ आप सभी को और मैं यही suggest करूंगा कि आपको diploma in chemical engineering के भी कुछ important topics को देखनी चाहिए अवस्य है जैसे कि moss transfer, heat transfer और जो instrumentation and process control engineering का जो topic है chemical reaction engineering कुछ topic ऐसे हैं जो आपको देख करके जानी चाहिए examinations में सिर्फ इसी चीच पर आश्रीत नहीं रहना है कि सिर्फ हम BSE ही करेंगे BSE वाले इसलिए बस को ही पढ़ेंगे physics, chemistry, math को और especially मैं बार-बार repeat कर रहा हूँ दो आगे ठीक है तो एक बार अगर आप अच्छे से करते हैं तो HURL और basically NFL, JEA दोनों ही पोस्ट के लिए आप preparation कर पाएंगे अच्छे से systematic way में उमीद करते हैं ये examinations pattern और ये दोनों चीजों को समझ गया होंगे यहाँ पर screen पर हमने topic लिखा है कौन-कौन से topic से question आएंगे इन general यहाँ पर clarity आ गया होगा कि BSC वाले candidate को क्या पढ़नी है तो ज़्यादा focus करना है chemistry के उपर और physics और math को एक basic level पर पढ़ना है daily live classes 8 वजे रात में चलता है NFL के chemical engineering और BSC वाले batch में आप लोग जुड़ सकते हैं physics के classes already start हो चुके हैं इसके बाद जैसे ही physics complete होगा और यहाँ पर chemistry के वी classes शुरू हो जाएंगे और chemical engineering के already recorded classes available हैं उसको आप लोग देख सकते हैं अब बात करते हैं हम लोग यहाँ पर non-technical section का दोस्तों अब non-technical बहुत सारे candidate का already prepare कर चुका होता है या already रहता है preparation किया हुआ क्योंकि बहुत सारे लोग railway का SSC का preparation करते हैं तो वो लोग कर रहता है लेकिन इसका जो syllabus है वो 15 नंबर का math रहेगा 15 नंबर का reasoning रहेगा और 15 marks के basically 10 marks के English रहेंगे और 10 marks के GKGS current affairs रहेंगे इस तरह से 50 marks के questions आपका non-technical section से पुछे जाते हैं तो examines pattern जो रहेंगे दोनों का लगभग लगभग में सब कुछ same ही है technical non-technical दोनों का same ही है negative marking दोनों में नहीं है तो इसलिए कोई दिकत नहीं है अब दोस्तो हम लोग आगे बढ़ते हैं point number 2 की बात करते हैं study the syllabus thoroughline अब हमने बात किया यहाँ पर syllabus के बारे में दोस्तो आप सभी को पता है कि NFL ने भी official कोई भी syllabus को रिलीज नहीं की है BSC वाले candidate के लिए साथ ही साथ यहाँ पर HURL की अगर मैं बात करूं तो diploma engineer training chemical के post के लिए भी officially कोई syllabus को रिलीज नहीं की गई है लेकिन चुकि हम लोग teaching field में पिछले 9 साल से काम कर रहे हैं तो इसलिए हम लोगों क अलग-अलग examinations के nature और अलग-अलग examinations के basically syllabus को previous year question paper के basis पर या फिर कह लिजिए हमारे जो ex student examinations को दिये होते हैं memory based questions के आधार पर हम लोग एक syllabus को generalize syllabus को create किये हैं तो इसके आधार पर आप लोग preparation कर सकते हैं जो कि आपके लिए basically यह सही हो सकते हैं अब देखिए दोस्तों ज अगर आपने BSE किया है physics chemistry math से इसका जो syllabus रहने वाला है वो आपको focus करना है on the basis of chemistry को और chemistry में भी organic chemistry, inorganic chemistry and physical chemistry ये तीनों को देखना है और chemical process को देखना है and industrial chemistry के topic को देखना है ठीक है तो यह हो गया chemistry वाला part इसके बद आपको aptitude देखना है reasoning देखना है and gk our common sections ये सबी चीजो को देखना है ये हो गया NFL के लिए हमने यहाँ पर physics के बारे में और basic maths के बारे में चर्चा नहीं करी है क्योंकि question जो है maths के और normal physics के questions कम देखने को मिलेंगे ठीक है इस चीज को आप लोग यकिनन बिलीव कर सकते हैं क्योंकि आप ये मानिये कि NFL किसको hire कर रहा है junior engineer assistant production के देखनी है इसी के साथ आगे बढ़ते हैं यहाँ पर DET chemical वालों के जो syllabus है chemical engineering में focus करना है mass transfer पे heat transfer subject पे fluid mechanics पे chemical reaction इंजिनियरिंग पे thermodynamics पे और इस तरह के और भी topics हैं जो की batch के अंदर में detail में बताया हूँ वहाँ पर मैं करवाने वाला हूँ tip क्या है आप सभी के लिए यहाँ पर कि start करना है अपना preparations को अच्छे से और subject को अच्छे से strong करनी है हर एक subject को अगर conceptual clarity के साथ समझेंगे और मैं important questions important mcq questions practice करवाने वाला हूँ सभी कुछ एक एक topic जब खतम होंगे तो उस topics related अलग अलग एक generations के previous year question paper को भी मैं आप सभी के साथ करवाने वाला हूँ तो overall preparations के लिए आप लोगों के पास अच्छा opportunity है अगर आपका diploma in chemical engineering है या फिर आपका BSC है PCM से तो आप लोग जुड़ सकते हैं बहुत ही basic से basically मैं classes को सुरू किया हूँ अभी physics के already classes चल रहे हैं recorded classes upload हो रहे हैं उसको आप लोग अच्छे से देखिए physics preparations हो जाएगा वो एक तरह से कह सकते हैं general science के तरह काम करेगा और mathematics के भी बहुत basic questions आते हैं basically matrix determinant और कह सकते हैं coordinate geometry से related questions रहते हैं state line का equations वाला type का questions सब रहता है हमने देखा है previous question को तो उस तरह का questions रहता है तो वो सब चीज़ें करेंगे हम लोग ठीक है अब यहां पर आपको अगर batch में जुड़ना है simple में Google Play Store से sq tutorial app को download करके आप लोग batch में involvement ले सकते हैं आप सभी को अमने starting में भी बताया था और आप लोग ऐसा कर सकते हैं आगे बढ़ते हैं दोस्तों यहां पर point number 3 में के study plan आपको proper study plan बनाना है और per day जो है at least four to five hour आपको पढ़नी है अगर आप दोनों ही एक्जनेसेंस साथ साथ पर प्रेसेंस करना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं दोनों में से किसी ना किसी एक्जनेसंस में आपका selections हो जाएगा अगर आप systematic way में routine से daily अपना time को devote करते हैं study में तो बहुत high chances है इस बार आपका selections हो जाएगे और इस एक्जनेसंस में दोस्तों को कि negative marking नहीं है तो और भी ज्यादा अच्छा है कि अगर आप कोई question में चाहें तुक्का लगाने के लिए लगाएंगे तो आपको नुकसान नहीं होंगे ठीक ह आपको खुद से schedule बनाना है daily का plan बनाना है और उसमें बाटना है per day को कि इतना देर मैं technical sections को पढ़ूँगा और इतना देर मैं non technical sections को पढ़ूँगा और daily practice करना है ठीक है तो ये 4 से 5 घंटा जो हमने बोला है पढ़ने के लिए इसको आप लोग अपने हिसाब से बाट सकते ह कि कितना देर आपको technical पढ़ना है कितना देर non technical पढ़ना है अगर जारत होगी तो इसके उपर भी मैं अलग से separate videos बना दूँगा अब दोस्तों आगे बढ़ते है next point जो है हम लोगों का fourth point conceptual clarity in chemistry में रहना चाहिए क्योंकि ये most important चीज़े है ठीक है तो conceptual clarity आपको रखना है chemistry को अगर आप चाहे तो इस बुक को परचेज करके प्रेप्रेशन्स कर सकते हैं otherwise मैं कहूंगा कि competitive ignorance के दुनिया में कि बुक से सिर्फ प्रेप्रेशन्स नहीं किया जा सकता है सिर्फ बुक से है ना क्योंकि आज कल बहुत कुछ बदल गया है trend अलग हो चुका है और किस तरह का trend है कैसे क्या है वो चीज़ें basically आप कहीं से एक online systematic way में classes लेते हैं तो वो updated form में आपको सभी चीज़ें मिलती है तो इस वज़य से मैं ऐसा मानता हूं आज के date में online classes basically prefer करना चाहिए प्रेप्रेशन करने के लिए otherwise book तो अच्छे होते ही है ठीक है लेकिन बुक में बहुत unlimited चीज़ें जो बहुत ज़्यादा information होता है और सिर्फ information से हम लोगों को मतलब नहीं होता है basically exam के प्रेप्रेशन करने के लिए जो information जरूरी है वो आपके लिए important है और वो देने के लिए हम लोग मेहनत करते हैं आप सभी के लिए important questions आपके एक्जनेसंस के लिए कौन-कौन हो सकते हैं कौन-कौन से topic trend में चल रहे हैं किस-किस topic से questions आज की current trend में पुछे जा रहे हैं यह सब चीज़ों से हम लोग updated रहते हैं तो basically एक सही directions मिल जाता है updated way में चलिए आगे बढ़ते हैं next point है fifth point की strategies है practice करना है previous year question paper को and mock test को देखें दोस्तो previous year question paper तो इसका objectively available नहीं है इंटरनेट पर कहीं पर भी जैसा कि हमने starting में ही आप सभी को बताया है लेकिन हमारे पास कुछ NFL एक्जनेसंस का और HURL एक्जनेसंस का जो past year में एक्जनेसंस हुए जब कोई topic complete होंगे तो वो करवाओंगा इसके बाद mock test जो है वो sample paper के format में मैं देने वाला हूँ और जो memory based question हम लोगों के पास है वही memory based question को mock test में भी डाल देंगे यानि कि sample paper में तो क्या होगा अगर आप sample paper पढ़ेंगे तो previous year question paper भी उसी के साथ साथ हो जाएगा तो उसको भी आप लोग preparation कर सकते हैं अच्छे से यह आपको अपने level पर भी करनी है इसके बाद solving previous year question पर पर जोता है यह आपको insights, questions के pattern और difficulty level के एक idea देता है तो यह सभी चीजे तो मैं आप सभी को basically अच्छे से रूबरू कराने वाला हूँ आगे है tip time yourself basically during the practice to improve speed and accuracy, speed and accuracy को maintain करने के लिए आपको basically यह सी जो को करनी होगी अगला point पर हम लोग move करते हैं, focus करना है on numerical problem solving पे, numerical problem solving पे ज्यादा जैसे कि setting clear expectation आपका जैसे आप test देते हैं या फिर mock test देंगे तो आपका clarity होना चाहिए कि इतना max हमको लाना है, क्या क्या कमी आपकार है test जब दे रहें तो बोस दैग जनेसेंस, HURL और NFL दोनों ही यह जनेसेंस में problem solving skills बहुत important role play करेगा, especially in topics like thermodynamics, fluid mechanics and chemical calculations में, ठीक है, यह जो मैं बता रहा हूँ, यह basically खासकर पे, diploma in chemical engineering वालों के लिए, और जो BSC वाले के नीडिट हैं, इसमें भी chemistry के जो कुछ numerical के, molar concept या फिर other topic के, उसके numerical को करना important है, क्योंकि numerical अगर आप करते हैं, mathematical थोड़ा से होते हैं, तो आपके चीजें practically आपका conceptual clarity रहता है, और अच्छा feel भी करते हैं, positive feel करते हैं, ठीक है, providing constructive feedback, आपको basically देखना है कि कहां कहां पे आपका weakness है, कि इस topic में basically आप इस्टक कर जा र presence, ये non-technical sections का part है, दोनों ही एक generations में basically current affairs, general knowledge and static GK के questions आते हैं, इसे लिए इस पार्ट को भी नगलेक्ट नहीं करना है, इसको भी ध्यान से देखनी है, इसके बदर tips and suggestion है कि stay updated रहना है आपको current events से, current, यहां पर है events related to India, the chemical industry and global trends in science and technology, यानि कि chemical industry में भी कुछ बदला हुए ह हैं, कुछ नए current affairs में कुछ event हुए हैं, तो basically उसके बारे में भी updated रहनी है, क्योंकि उससे related भी questions आ सकते हैं, क्योंकि ये दोनों ही company जो है, fertilizer production company का सकते हैं, या unit है, जो भी का सकते हैं इसको, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहां पर next eighth point है, work on reasoning and aptitude skills, देखिए, ये बहुत इसको लेकिन 30 marks का ये भी role play करेगा, mathematics और reasoning, हलांकि ये मैं बोलता हूँ कि maximum student का ठीक होता है, जिसका basically ठीक नहीं है, उसको ये भी देखना है, reasoning और aptitude, अगर आप इसको देखना चाहते हैं, तो ये तो previous question पर available है, NFL का जो भी exam का questions आपको इंटरनेट पर मिल जाता है, उसका non technical questions को definitely देखेगा, वो आपके preparations में सही सहलियत हो जाएंगे, non technical sections का और question के level आपको पला चल जाएंगे, यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर logical reasoning and aptitude में जो है, यह common sections है, बोत examinations के लिए यह आप सभी को मैंने बताया ही है, tip है, solve करना है puzzles को, practice करने logical questions को, and brush up on basics, math skills, like percentage, chapter को ratio, proportion and algebra, बहुत सारी topics है, arithmetic या नहीं, arithmetic पार्ट जो है, आपको अच्छे से preparation कर लेनी है, यह more than sufficient रहेगा, आपकी examinations के लिए, और मैं बता देता हूं कि, HURL और NFL में examinations के questions का जो level रहता है, बहुत next level का नहीं रहता है, basic to moderate रहता है, अगर कोई बच्चा अच्छा से concept रखता है, सभी questions को लेकर के, तो easy way में solve कर पाएगा questions को, कुछ questions एकात आते हैं, जो नहीं बनना है, और ऐसे भी paper setter जो है, जब paper setting होता है, यही चीज़ों को म अचान जो है, आपको mock test से आएंगे, next है, manage time effectively, यह important है, time management during the examinations is crucial, as you need to balance between aptitude, reasoning and technical sections, यह चीज़ों को आपको balance करना होगा, और यह चीज़ों को balance करने का practice आपको आएंगे, जब आप mock test को लगाएंगे, तो mock test भी important है, इसको आप ध्यान दीज़ेगा, mock test हम लोग अभी promise नह लोग यहाँ पर जाते है, tip है यहाँ पर, कि don't spend too much time on difficult questions, ज्यादा समय बरबाद नहीं करना है difficult questions पे, move ahead and come back then to them, if time permits, अगर time बचा हो रहेगा, तब आपको उस question के ओपर move करने चाहिए, अब दोस्तों आप सभी के जानकारी के लिए मैं बता देता हूं, कि यहाँ पर जो है लेकिन NFL जस्त इसका उल्टा है, NFL में जो एक्जनेसंस होंगे, वो होंगे OMR based, यानि कि offline एक्जनेसंस होंगे, 2021 में जब vacancy जाई थी NFL का, तो उस वक्त जो है, यानि कि उस साल एक्जनेसंस इसके online हुए थे, computer based test हुए थे, NFL का non executive post के लिए, लेकिन इस बार offline हो रहे हैं, औ HEURL के CBT ही होंगे, online एक्जनेसंस होंगे, एक्जनेसंस pattern, negative marking, सब कुछ सेम ही है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला जो है basically, या आप 10th और last point है, और मैं मानता हूँ कि ये point जो है, सबसे ज़्यादा important point है, आपको revise करना है regularly, और अपने progress को जरूर analyze करना है कि क्या progress आप में दिखा, पहला बार test दिये 67% आया, फिर देखिए क्या progress आ रहा है, 75%, 80%, तो progress लाने पर भी focus करना है, आपको result oriented study करनी है, ना कि knowledge oriented, knowledge बाद में आप ग्यान कर लिजेगा, अच्छे से, reality ये है कि आप अगर नौकरी ले लेंगे, तो फिर knowledge उतना matter नहीं करत है, नौकरी लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, systematic way में चीजों को उतना जरूर पढ़िए, जितना एक्जनेसंस को qualify करने के लिए required है, बाद में घ्यानी और PhD बन सकते हैं, कि कर सकते हैं, किसी भी particular topic में, ठीक है दोस्तो, यहाँ पर हमने side में लिख दिया है, per month wise आ logical reasoning, quantitative aptitude, English, यह थी चीजों को पढ़ सकते हैं, third month में general awareness, current affairs, और static की के, अब यहाँ पर तीन मन्त का हमने प्लान दिया है, जरूरी तो नहीं है, तीन मन्त तक एक जनरेसंस ही नहीं हो, हो सकता है जनरेसंस 45 दिन के बाद, यहनिकि 45 देज के बाद ही हो जाए, है कि नहीं, तो systematic way में prepresence करने के लिए, समय कम है, अच्छे सी जब slabas आपका complete हो जाएगा, तो आपको revision करने का, जब time मिलेगा, proper way में, जब revision करेंगे, proper way में, तो आपके लिए ज़्यादा अच्छे रहेंगे, फाइदे मन्त रहेंगे, उमीद करते हैं, दोस्तों, यह सभी चीजें समझ म में का है, कि यह सभी जो point जितना भी हमने strategy और point को बताया है, इस सभी जिजों को अगर आप लोग बढ़ियां से focus करते हैं, अपने strength को देखते हुए, तो basically, आप maximize कर सकते हैं, अपने chances को, सफलता के लिए, success के लिए, in both the examinations, HURL, और NFL Junior Engineer Assistant, दोनों ही post के लिए, उमीद करते हैं, दोस्तों, ये episode आपको पसंद आया होगा, तो अब समय आचुका है, basically, आप सभी को, अगर किसी भी तरह का doubt है, question है, confusion है, तो आप लोग जो है, इस वीडियो के comment sections में अपना suggestions को, questions को लिख करके भेज सकते हैं, मुझे आपका comment का सदय इंतजार रहता है, और आप सभी क को कोई suggestion देनी है, तो वो भी दे सकते हैं, अगर कुछ improvement की जरौत होगी, तो definitely मैं improve करने की कोशिस करूँगा, चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, हम लोग, अगला जो है, basically, यहाँ पर, आप सभी को इस वीडियो को देखने के लिए, बहुत-बहुत धन्यवाद, thank you so much, और last में मैं यही कहूँगा, batch जो है, HURL और NFL दोनों के लिए start हो चुकी है, और batch में join होने के लिए, simple में Google Play Store से SK Tutorial एप को download करना है, और batch में enrollment ले सकते हैं, तो उमीद करते हैं, दोस्तों, यह वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी, अगर किसी भी तरह का doubt, question, confusion है, तो आप लोग chat sections में, comment sections में लिकर के पूछ सकते हैं, तो इसी वीजार के साथ रखते हैं, आज के इस एपिसोड में बस इतना ही, मिलेंगे बहुत जल नहीं, अगले एपिसोड में टप टकी नमस्कार, जय हिंद वन्दे मातरम